नमस्कार दोस्तों आप सभी का हमारे चैनल जोतीस देसी रसोई में दिल से स्वागत है तो ये देखिए दोस्तों हमने आधा किलो भिंडी लिये हैं तो भिंडी को हमने अच्छे से धो लिये हैं तो धो लिये हैं दोस्तों तो अब हम छान लेते हैं क हम ने बिंडी को अक्षे से धू कर स्छान लिये जो सब्थाइब हमने बिंडीों अजो कीडिया है we just修ंच अमने की आज शुंच लगएगा तो संटा आज हम बना रहे हैं मसाला उंदी इस तरह से आप बनाईए गाणा तो बहुत ही अच्छा लगेगा यह देखिए दोस्त और यह देखिए हमने थोड़े से मसाले लिए हैं तो इन मसालों को हम पीस लेगे हमारा जो मसाला है दोस्तो तो पीस कर तयार है तो अब हम चुड़े पर एक कराही रख देंगे और उसमें हम एक चम्मस तेल डालेंगे और भिंडी को डाल देंगे और भिंडी को डाल कर अच्छे से फ्राइग कर लेंगे अब हमने एक प्याज लिए है मिडियम साइज का और एक मिडियम साइज का टमाटर लिए तो इन दोनों चीजों को हम काच लेगे हमारी भिंडी भूनकर तैयार है दोस्तों तो अब हम निकाल देते हैं अब हम फिर से एक बड़ा चम्मस तेल डालेंगे और चुटकी भर मेथी डालेंगे और प्याज को डाल देंगे और डालकर एक मिनट के लिए भून लेंगे अब हम दोस्तों टमाटर को भी डाल देंगे साथी हम मसाले को भी डाल देंगे और एक बड़ा चम्मस मिर्ची पाउडर डालेंगे और आधा चम्मस हल्दी पाउडर डालेंगे और एक छोटी चम्मस धनिया पाउडर इन सारी चीजों को डालकर अच्छे से मसाले को भून लेंगे जब मसाले हमारे भून गई है तो अब हम भिंडी को भी डाल देंगे और भिंडी को डालकर फिर हम थोड़ा सा पानी डालेंगे और पानी डालकर ढख देंगे और हाँ दोस्तों नमक तो हमने पहले ही डाल दिये थे तो आपको हम दिखा नहीं पाए तो इसलिए हम माफी चाहते हैं तो यह देखिए दोस्तों हमारे भिंडी बनकर तयार है तो अब हम एक प्लेट में निकाल लेते हैं तो यह लीजे दोस्तों हमारा मसाला भिंडी बनकर तयार है हमारा मसाला भिंडी की रेसिपी